आगे बढ़ते हैं और अगला स्टॉक चर्चा करते हैं, वो है hindustan Copper का शानदार रनअप यहाँ पर भी देखने को मिला है। हालाँकि अगर यहाँ पर भी पिछले एक महीने का रिटर्न आपको दिखा है तो टूटा है ये स्टॉक, सात परसेंट टूट चुका है, लेकिन पिछले एक साल में 160 अंकों की तेजी hindustan Copper के शेयर में भी देखने को मिली है। और हाल फिलहाल में हमने देखा मेटल stocks फोकस में भी रहे हैं और नतीजे भी जो है वो ठीक ठाक ही थे कंपनी के, और सरकारी कंपनियों में तो हम शानदार तेज़ी देख ही रहे हैं। दूसरी तिमाही काफ़ी मजबूत थी, उसके बाद से ही हम एक रनअप यहाँ पर देख रहे हैं और सरकारी कंपनी वाला फैक्टर तो hindustan Copper के लिए था ही। राहुल जी, कैसी लग रही है आपको ये company Hind Copper?
तो I think एक ही सबसे बड़ा फैक्टर जो है इसके अंदर वो है अपना सरकारी कंपनी। तो हमने देखा है कि एंटायर मार्केट्स में लास्ट तीन महीनों के अंदर पीएसयू स्टॉक सब बहुत ही जोरों से भागे हैं और उसमें भी ये एक uh, ये रहा है Hindustan copper also last three months में बहुत ही अच्छा खासा रिटर्न्स दिए है इसने। सो my sense is hold की राय रहेगी यहाँ पे। तो ऑब्वियसली भाग चुका है काफी दर जो नेक्स्ट दो तीन साल के ट्रेजेक्ट्री के हिसाब से मेरे ख्याल से ग्रोथ पर्सपेक्टिव के हिसाब से जो नंबर्स हैं उसे लग रहा है कि एक बार यहाँ पे होल्ड की मेरी रिकमेंडेशन रहेगी कि रिस्क वर्सेस रिवॉर्ड नया एडिशन बाय करने की मेरी सलाह नहीं रहेगी।
हम्म, ठीक है, तो ये है सलाह। इस बीच Hind Copper में यहाँ पर भी होल्ड करने की सलाह एक्सपर्ट की तरफ से आपको दी जा रही है। अब आते हैं और ये है एंजल वन। एंजल वन की बात करें तो स्टॉक में भी देखिए बीते एक महीने में टूटा है ये स्टॉक, क्योंकि हमने देखा हाल फिलहाल में बा, बाजार में भी एक वीकनेस आई, उतार चढ़ाव बना था, लेकिन पिछले एक साल का रिटर्न देखिए 177% की तेज़ी यहाँ पर देखने को मिली और जो नतीजे आए थे, जो अपडेट्स जारी हुए हैं एंजल वन की तरफ से वो भी अच्छे थे। क्लाइंट बेस में बढ़ोतरी हुई, एवरेज डेली ऑर्डर्स में 10% की बढ़ोतरी हुई, इसके बाद हमने स्टॉक में तेज़ी भी देखी, नतीजे भी ठीक ठाक ही आ रहे हैं एंजल वन के हाल फिलहाल के। राहुल जी, आपकी क्या सलाह होगी एंजल वन में और तेज़ी के लिए अभी भी बने रहे स्टॉक में?
तो हमारी सलाह रहेगी कि बने रहने की सलाह रहेगी एंजल वन के अंदर। हम देखें कि पूरे साल के अंदर स्टॉक ऑब्वियसली बढ़ चुका है, लेकिन एक इम्पॉर्टेंट चीज है कि जानिए कि जिस तरह से फोकस रहा है कंपनी का to spend on technology, digitalisation पे, ऑनलाइन ट्रेडिंग के प्लेटफॉर्म के ऊपर, तो मेरे ख्याल से लिस्टिंग एंटिटी में ये फर्स्ट प्रेफरेंस रह सकता है यहाँ के अंदर। और जो वैल्यूएशन पे ट्रेड कर रहा है एफ आई ट्वेंटी सिक्स के पास सोलह टाइम अर्निंग के आसपास ट्रेड करता हुआ देखने को मिल रहा है। और तो जो मैनेजमेंट ने ये क्वार्टर के नंबर्स में भी जो गाइड किया है कि उनका जो मार्केट शेयर और प्लस उनका in terms of newer client acquisition and plus जो डिजिटल प्लेटफॉर्म पे ऊपर जो ओवरऑल जो स्पेंडिंग है वो कंटिन्यूड रहेगी। तो जिस तरह से हम देख रहे हैं कि ओवरऑल कैपिटल मार्केट का शेयर बढ़ता हुआ देखने को आ रहा है और इन्वेस्टर्स लगातार बढ़ोतरी देखने को मिली in terms of new demat accounts, new trading accounts, तो मेरे ख्याल से ये बेनिफिशियरी रहेगा एंजल वन। तो मेरी एडवाइस रहेगी आप बाय करने के लिए ये लेवल्स पे।
ठीक है, तो एनएलसी इंडिया में, माफ़ कीजिएगा, एंजल वन में बने रहने की राय आपके लिए, होल्ड करने की सलाह मौजूदा स्तर पर, और अगेन हमारे एक्सपर्ट कह रहे हैं कि फ्रेश खरीदारी मत कीजिए।